हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel career update by engineer में। मैं हूं रंजन राज और जैसा कि आपको पता है जो एनसीएल में जो परीक्षा हुई थी सत्ताईस बारह दो हज़ार बीस को, यहाँ पे आप देख सकते हैं सत्ताईस बारह दो हज़ार बीस को जो फोरमैन और जो टेक्नीशियन की जो परीक्षा हुई थी उसमें जो शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट का जो लिस्ट है वो आ चुका है, तो आप जाके चेक कर सकते हैं। सबसे पहली बात, आपको एनसीएल की जो है official website N C L C I L dot in पर आ जाना है। यहाँ पे आप देखेंगे कि नोटिस सीधा सीधा यहाँ पे लिखा हुआ है, सूचना नोटिस, शॉर्ट लिस्टेड अभ्यर्थियों की सूची, परीक्षा सत्ताईस बारह दो हज़ार बीस, list of short listed candidate written examination conducted on सत्ताईस बारह दो हज़ार बीस। तो देखिए, जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे दो चीज़ें देखने को मिलेंगी। एक यहाँ पे नोटिस है जिसको आप जाके पढ़ लीजिएगा। नोटिस यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो नोटिस डाउनलोड हो जाएगा। और नीचे आपको दिया है कि पदवार शॉर्ट लिस्टेड अभ्यर्थियों की सूची, यानी कि पोस्ट वाइज कितने कैंडिडेट शॉर्ट लिस्ट किए गए हैं और क्या डिटेल है वो जाके आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। तो आइए मैं आपको इसको जो है ओपन करके यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो देखिए, मैं इस पर क्लिक करूँगा तो एक नया जो है इस तरीके से पेज आपके सामने आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए जितने भी कैटेगरी के एग्जाम थे, जैसे कि असिस्टेंट फोरमैन मैकेनिकल का एग्जाम था, टेक्नीशियन फिटर का एग्जाम था, इलेक्ट्रीशियन का एग्जाम था, वेल्डर का एग्जाम था, टर्नर का एग्जाम था, ठीक है। इसी तरीके से टेक्नीशियन मशीनिस्ट का एग्जाम था, असिस्टेंट फोरमैन ईएनटी का एग्जाम था, ओवरसीयर, अमीन, अकाउंटेंट और जूनियर केमिस्ट, इतने कैटेगरी में आपका क्या हुआ था, सत्ताईस बारह को जो पेपर आयोजित हुआ था, ठीक है। तो यहाँ से आप डाउनलोड करके जिस भी कैटेगरी का आपने एग्जाम दिया हुआ है, मान लीजिए आपने फिटर का एग्जाम दिया हुआ है तो आप यहाँ पे फिटर की जो है शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट की लिस्ट देख सकते हैं। तो आइए एग्जाम्पल के रूप में मैं फिटर का टीचर हूँ, मैं फिटर पढ़ाता हूँ, तो मैं आपको फिटर का जो है डाउनलोड करके दिखाता हूँ, ठीक है। बाकी आप अगर कमेंट करेंगे तो बाकी चीज़ों का भी कट ऑफ जो है मैं आपको डिस्कस करके जो है दिखा दूंगा, ठीक है। तो अगर आप अदर ट्रेड के हैं तो आप नीचे कमेंट करिए कि इस ट्रेड का भी शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट का लिस्ट हमको दिखा दीजिए, तो उस पर भी मैं आपको वीडियो बना दूंगा। तो आइए हम लोग फिटर का सबसे पहले देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे मैंने फिटर का डाउनलोड कर लिया है, तो यहाँ पे आप देखिए देख, देख सकते हैं list of candidate short listed for scrutiny of original document for the post of technician fitter training category three. तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे कि फिटर के लिए टोटल जो है कितने लोगों को बुलाया गया है, ठीक है। जैसे मैं आप यहाँ पे देखूँ कि टोटल कितने लोगों को यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया गया है, तो लगभग तीन सौ कुछ लोगों को यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया गया है, ठीक है। तो अगर आप फिटर के छात्र हैं तो आप यहाँ से सीधा डाउनलोड करेंगे और देखेंगे। तो आइए यहाँ से आप देख लीजिएगा लगभग कितने लोग बुलाया गया है। उसके बाद मैं आपको कट ऑफ थोड़ा सा बता देता हूँ। तो लगभग देखिए तीन सौ पचासी लोगों को बुलाया गया है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। अब आइए जल्दी जल्दी मैं आपको कट ऑफ बता देता हूँ, क्योंकि मैंने कट ऑफ ऑलरेडी जो है लिख के रखा हुआ है। यानी कट ऑफ मतलब क्या कि कितने कम से कम नंबर वाले कैंडिडेट को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया गया है। तो आइए सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं जनरल की।
तो यहाँ की यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ, आप देखते रहिएगा। जनरल का जो कट ऑफ गया है वो सिक्सटी सेवन गया है, यानी कि अगर आप जनरल कैंडिडेट हैं और आपके सिक्सटी सेवन या इससे ऊपर मार्क्स आ रहे हैं तो आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया गया है। बात कर लेते हैं ई डब्ल्यू एस की, तो ई डब्ल्यू एस का कट ऑफ गया है साठ। आप लोग नोट कर लीजिएगा, आपने अपना जो रिजल्ट चेक किया होगा तो वहाँ से आप मिला लीजिए, अगर आप साठ या इससे अधिक ऊपर नंबर आ रहे हैं तो आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया गया है। बात कर लेते हैं ओबीसी की, तो ओबीसी का कट ऑफ गया है सिक्सटी फाइव। अब हम लोग बात कर लेते हैं एससी एसटी कैंडिडेट की, तो एससी के कट ऑफ की बात करें तो एससी का कट ऑफ गया है तिरसठ। और हम लोग बात करें एसटी के कैंडिडेट की तो इनका कट ऑफ गया है तिरपन। ठीक है, अब बात कर लेते हैं एक्स सर्विसमैन वालों की, यानी कि ईएसएम की, तो इनका लोग का लगभग चालीस चौवालीस इस तरीके के रेंज में है, यानी कि जनरल आप एक्स सर्विसमैन हैं कि ओबीसी एक्स सर्विसमैन है, तो इस तरीके से आप यहाँ पे ये जो लिस्ट है इस लिस्ट को आप डाउनलोड करके आप, आप यहाँ पे देख सकते हैं और अपना रोल नंबर चेक कर सकते हैं। इसी तरीके से जैसे मैंने फिटर का बताया, अगर आप किसी अन्य ट्रेड के हैं, जैसे इलेक्ट्रीशियन के हैं, वेल्डर के हैं, तो आप जाके वहाँ से ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड करके देख सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ। साथ ही चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो एनसीएल से जुड़ी हर अपडेट के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए अपडेट के साथ, अब तक बने रहिए हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।